नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों अगर आप भी पंचायत सहायक के लिए आवेदन करना चाहते हैं या फिर computer operator के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है। दोस्तों बहुत से कमेंट आ रहे थे कि सर पंचायत सहायक का क्या काम होता है, computer operator के लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे। दोस्तों आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी दी जाएगी कि पंचायत सहायक को क्या काम करना होगा और computer operator को क्या काम करना होगा और दोस्तों यहाँ पे आप किस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं, उनके क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे, यहाँ पे आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। दोस्तों अगर आप भी यह संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं और इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, अंत तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे आपको जो भी जानकारी दी जाएगी सटीक दी जाएगी, सही दी जाएगी और दोस्तों जो भी जानकारी आपको दी जाती है वह सरकार के ऑफिशियल notification के जरिए ही हम आपको जानकारी दे पाते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखना और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी देते हैं। दोस्तों सरकार द्वारा पंचायत सहायक के लिए 58,000 प्लस पदों पर भर्ती कराई जा रही है। दोस्तों आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी दी जाएगी कि पंचायत सहायक का क्या क्या कार्य होता है और computer operator के लिए आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और दोस्तों आपको किस प्रकार से आवेदन करना है, यहाँ पे आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। तो दोस्तों हम पहले बात करते हैं कि पंचायत सहायिका के क्या क्या कार्य होते हैं और आपको क्या क्या कार्य करने पड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जानकारी दी गई है कि पंचायत सहायक का पद ग्रामीण क्षेत्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पद होता है। यह पद गांव के विकास में बहुत सहायक होता है और इस पद आसीन व्यक्ति ग्रामीण समस्याओं और उनकी योजनाओं के पात्र लोगों को जानकारी लिखित रूप में प्रधान तक पहुंचाई जाती है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे साफ तौर पे बताया गया है कि जो पंचायत सहायक का कार्य होता है वह गांव के विकास के लिए होता है और दोस्तों गांव में जो भी समस्या है उसका समाधान करने के लिए उनका कार्य होता है और वह कार्य दोस्तों जो भी समस्या होती है उनकी ग्राम ग्रामीण व्यक्तियों की जो भी समस्या होती है वह प्रधान तक पहुंचाई जाती है। और दोस्तों आगे जानकारी दी गई है, आपको बता दें कि यह एक प्रधान का कार्यवाहक व्यक्ति होता है जो प्रधान के आदेश अनुसार कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, पंचायत सहायक संबंधी ग्राम सभा के ही किसी व्यक्ति को नियुक्त किया जाता है। यानी कि दोस्तों जो यहाँ पे पंचायत सहायक होता है वह उसी गांव का होना चाहिए जिस गांव के लिए वह आवेदन करना चाहता है। दोस्तों इसमें शिक्षित व्यक्ति होना चाहिए और ग्राम सचिव से नीचे कार्य करने वाला सरकार द्वारा चयनित किया जाता है। यानी कि दोस्तों जो यहाँ पे उन्हें कार्य दिया जाता है और जो नौकरी दी जाती है वह ग्राम सचिव से नीचे कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, कर्मचारी होता है। और दोस्तों आपको बता दें कि इसमें जो पंचायत सहायक हैं उसके क्या-क्या कार्य होते हैं। दोस्तों ये तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो इसके कार्य होंगे वह गांव से गांव से रिलेटेड होंगे, यानी कि गांव की समस्या के लिए, गांव के विकास के लिए कार्य करने होते हैं। और दोस्तों आपको क्या-क्या कार्य, कार्य करने होंगे वह भी हम आपको विस्तार पूर्वक बता देते हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, अगर आप यह वीडियो स्किप करते हैं तो दोस्तों आपसे जानकारी छूट सकती है। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि जो कार्य करना है वह क्या कार्य करना है आपको यहाँ पे आपको बता देते हैं। दोस्तों पंचायत सहायक के लिए गांव के विकास हेतु बहुत से कार्य दिए जाते हैं। इसके आगे भी अनेक कार्य इसी पद के कर्मचारी के लिए बढ़ाए जा सकते हैं दोस्तों, और जिसकी जानकारी दोस्तों इस प्रकार है जो हम आपको देने जा रहे हैं। गांव के लोगों की समस्या, जी दोस्तों ध्यान से सुनिएगा कि आपको क्या-क्या कार्य करने हैं। अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले जानना होगा कि इसके क्या-क्या कार्य करने होते हैं। दोस्तों गांव के लोगों की समस्या को सुनकर या फिर उनका मुआयना करके समस्या प्रधान और सचिव तक पहुंचाना होता है। यानी कि गांव में कोई भी समस्या है दोस्तों उनकी समस्या सुनकर के प्रधान तक या फिर दोस्तों अधिकारी तक पहुंचाना पंचायत सहायिका का काम होता है। फिर दोस्तों आपको बता दें कि मनरेगा में कार्य करने वाले जो व्यक्ति है उनका लेखा जोखा कार्य देखना, यानी कि किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं, वह अच्छा कार्य कर रहे हैं या फिर अच्छा कार्य नहीं कर रहे हैं, वह सही काम पे जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं, इसकी देखरेख में भी उनकी ड्यूटी होती है। ठीक है दोस्तों, तो आगे आपको जानकारी बता दें, किसी भी योजना के पात्र व्यक्ति का लेखा जोखा सरकार को भेजना, यानी कि दोस्तों कोई पात्र व्यक्ति है और कोई ग्राम में गांव में योजना आ रही है तो दोस्तों उसके लिए सचेत करना व्यक्तियों को कि आपके लिए गांव में नौकरी आ रही है, आप करना चाहते हैं या नहीं, इस प्रकार से उनको जानकारी देना। या फिर दोस्तों आपको बता दें कि गांव में हो रहे कार्य को निगरानी करना, यानी कि जो मनरेगा के संपर्क में जो कार्य होते हैं, जो मनरेगा कार्य करते हैं, उनका कार्य का मुआयना करना कि वह सही तरीके से कार्य कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर वह गलत कार्य कर रहे हैं तो उनको सही तरीका बताना कि किस प्रकार से कार्य करना है। ठीक है दोस्तों, यह सहायक पंचायत के यानी कि पंचायत सहायक के काम होते हैं। फिर दोस्तों आपको बता दें कि किसी ग्राम के साथ दुर्घटना, यानी ग्रामीण, किसी ग्रामीण के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उसका जो मुआवजा होता है उसको मुआवजा दिलाने में उसकी मदद करना, ये कार्य पंचायत सहायिका के होते हैं। फिर दोस्तों आपको बता दें कि प्रधान द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करना और प्रधान का कच्चा लेखा जोखा रखना, यानी कि दोस्तों प्रधान क्या कर रहा है, उसके अं-, उसके अंडर में कौन-कौन से कार्य आ रहे हैं, कौन-कौन सी योजना आ रही है, उसका पता रखना। और इसके अलावा अब ग्राम पंचायत में, अब ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायकों को पंचायत भवन में कंप्यूटर यानी दोस्तों computer operator की कार्य भी करने होंगे। अब दोस्तों बात आती है कि यहाँ पे जो अट्ठावन हज़ार पद निकाले गए हैं, जहाँ दोस्तों जो अट्ठावन हज़ार पद निकाले गए हैं यहाँ पे, वह दोस्तों पंचायत सहायिका के हैं और computer operator के हैं। जो व्यक्ति computer operator के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों अपने आवेदन फॉर्म में उन्हें computer operator का ही जो वैकेंसी है वह भरनी होगी, तभी आप computer operator का कार्य कर पाएंगे। अब दोस्तों इसके लिए आपको क्या-क्या कार्य करने होंगे और आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे वह भी हम आपको दोस्तों बता देते हैं। दोस्तों जो भी जानकारी आपको यहाँ पे दी जाएगी वह सही और सटीक जानकारी दी जाएगी और सरकार के ऑफिशियल notification के जरिए ही आपको जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ज़्यादा शेयर भी करें ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जान सकें। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप computer operator के लिए आवेदन करना चाहते हैं, नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। या फिर दोस्तों अगर आपके पास कोई अदर कंप्यूटर कोर्स का सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है, तो आप तब भी computer operator के लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इससे अलग आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे वह भी हम आपको बताते हैं। दोस्तों यहाँ पे कमेंट आ रहे हैं कि सर जो आय है वह कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों आपकी आय आपको बताना चाहेंगे, अगर आपकी आय छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये है साल की आय, तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आपको और अदर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे वह भी हम आपको बता देते हैं। तो दोस्तों आपको आपका आधार कार्ड चाहिए होगा, जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए होगा, और आपको बता दें कि आपके पास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए होगा। आय कितनी होनी चाहिए वह हम आपको ऑलरेडी ही बता चुके हैं। आपके पास हाई स्कूल की मार्कशीट होनी चाहिए और दोस्तों इंटरमीडिएट की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। दोस्तों इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं कराया जाएगा, नहीं आपका इसमें कोई भी इंटरव्यू लिया जाएगा। यह केवल और केवल आपकी मेरिट के बेस पर ही आपको यहाँ पे चयन किया जाएगा, आपको नौकरी दी जाएगी, आपका यहाँ पे कोई भी एग्जाम नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, यह बात क्लियर हो चुकी है। अब दोस्तों आपके पास और पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए जो दोस्तों आपको अपने फॉर्म में लगाने हैं। ठीक है दोस्तों, तो यह संपूर्ण जो दस्तावेज हैं वह आपके पास होने चाहिए, आप तभी इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों इसके लिए आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना है, कोई भी इंटरव्यू नहीं देना है। आप इसके लिए मेरिट के जरिए ही आपको सिलेक्शन दिया जाएगा, चयन किया जाएगा, किए जाएंगे और दोस्तों आपको नौकरी दी जाएगी। तो दोस्तों अगर आप भी आपका कोई सवाल है तो आप हमें सवाल कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर, या फिर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो आप हमारे instagram पे जाकर हमसे बातचीत कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। दोस्तों आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा शेयर भी करें ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जान सकें। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए, और दोस्तों बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि दोस्तों जैसे ही हम अपने चैनल पर कोई भी जानकारी अपडेट करें, अपलोड करें, वीडियो अपलोड करें तो आपको सबसे पहले उसकी जानकारी मिल सके। दोस्तों अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अधिक जानकारी के लिए अगर आप जानना चाहते हैं कि इसमें आपको किस किस समय पर आपकी मेरिट लगेगी, किस समय पर आपको फॉर्म जमा करने हैं, तो दोस्तों उसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।